अंतर्भाव का उपयोग। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। कथन एक, यदि x वर्ग बराबर चार है तो x बराबर दो और ऋण दो होगा। इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं कि कथन a इस प्रकार है, x वर्ग बराबर चार। कथन b इस प्रकार है, x बराबर धन ऋण दो, यानी x बराबर धन दो या x बराबर ऋण दो। हमें पता है कि यदि x वर्ग बराबर चार हो तो x का मान दो और ऋण दो होगा। अतः हम कह सकते हैं a इंगित करता है b को। कथन दो, यदि m नौ का गुणज है तो m तीन का भी गुणज है। इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, a इस प्रकार है, m नौ का गुणज है तो b इस प्रकार है, m तीन का गुणज है। हम जानते हैं कि यदि कोई संख्या नौ का गुणज हो तो वह तीन की भी गुणज होगी। अतः हम कह सकते हैं a इंगित करता है b को। करके देखें। इन कथनों में सही तार्किक संबंध पता करें और चिन्ह इंगित करता है का उपयोग करके दर्शाएं। पहला, P इस प्रकार है, चतुर्भुज ABCD एक आयत है। Q इस प्रकार है, चतुर्भुज ABCD एक वर्ग है। दूसरा, A इस प्रकार है, बिंदु P1 रेखा L और M पर स्थित है। B इस प्रकार है, रेखा L और M असमांतर रेखाएं हैं। कुछ और कथनों को सिद्ध करना। अब हम कुछ ऐसे कथनों को परखेंगे अथवा उपपत्ति करेंगे जिनमें सीधे निगमन द्वारा हम कथन की उपपत्ति तक नहीं पहुंच सकते। कथन तीन, विषम संख्या का वर्ग विषम संख्या होती है। उपपत्ति, माना n एक विषम संख्या है, तब n बराबर दो के धन एक। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर हमें मिलेगा n वर्ग बराबर कोष्टक में दो के धन एक पूरे का वर्ग बराबर चार के वर्ग धन चार के धन एक। इसे हम लिख सकते हैं दो कोष्टक के अंदर दो के वर्ग धन दो के कोष्टक बंद धन एक। चूंकि दो के वर्ग धन दो के भी पूर्णांक है, इसलिए इसे कोई पूर्णांक b के बराबर मान सकते हैं, यानी b बराबर दो के वर्ग धन दो के।
तो हमें मिलेगा दो बी धन एक, यानी एन वर्ग बराबर दो बी धन एक। चूंकि दो बी एक सम संख्या है, अतः दो बी धन एक एक विषम संख्या है। स्पष्टतः विषम संख्या का वर्ग एक विषम संख्या होती है। कथन चार, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है। इस कथन को सिद्ध करने के लिए सबसे पहले हम यह मानेंगे कि वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या नहीं है, यानी वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। अब यदि वर्गमूल दो परिमेय संख्या नहीं है तो परिमेय संख्या के गुणधर्मों का उपयोग करते हुए हम ऐसे निष्कर्ष तक पहुंचेंगे जो वर्गमूल दो के परिमेय संख्या होने के विपरीत हो। इस तरह वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या सिद्ध हो जाएगी। आइए इस कथन की उपपत्ति को देखते हैं। उपपत्ति, दिए गए कथन के विपरीत को सत्य मानते हैं कि वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है, तब परिमेय संख्या की परिभाषा से वर्गमूल दो बराबर ए बटे बी, जहां ए बी अवयव है आई का और बी बराबर नहीं है शून्य के। ये कथन एक हुआ। साथ ही ए और बी सह अभाज्य है। कथन एक के दोनों पक्षों का वर्ग करने पर हमें मिलेगा वर्गमूल दो पूरे का वर्ग बराबर ए बटे बी पूरे का वर्ग, दो बी वर्ग बराबर ए वर्ग, यह कथन दो है। दो एम बराबर ए वर्ग, जहां एम बराबर बी वर्ग है और एम अवयव है आई का, इसलिए दो एम बराबर दो एन पूरे का वर्ग, जहां ए बराबर दो एन और एन अवयव है आई का। यदि ए वर्ग एक सम संख्या है तो ए भी, जो कि पूर्णांक है, एक सम संख्या होगी। अब समीकरण दो में ए का मान रखने पर हमें मिलेगा दो बी वर्ग बराबर दो एन पूरे का वर्ग, इंगित करता है बी वर्ग बराबर दो एन का वर्ग। यदि माने कि एन वर्ग बराबर पी कोई पूर्णांक है, इसलिए बी वर्ग बराबर दो पी, जहां पी अवयव है आई का। अतः बी वर्ग एक सम संख्या है और इसलिए बी जो कि पूर्णांक है भी एक सम संख्या होगी। यह इंगित करता है कि b बराबर दो क्यू, जहां q अवयव है आई का। यानी अब a और b का उभयनिष्ठ गुणनखंड दो है, अर्थात a और b सह अभाज्य नहीं है। यह माने गए कथन से विपरीत है जिसमें a b सह अभाज्य थे। अतः इसको गलत सिद्ध करता है कि वर्गमूल दो एक परिमेय संख्या है। अतः हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि वर्गमूल दो एक अपरिमेय संख्या है।
इस प्रकार सत्यापन के तरीके को विरोधोक्ति द्वारा उपपत्ति, प्रूफ बाय कॉन्ट्रडिक्शन कहा जाता है, जैसा कि हमने ऊपर किया। इस तरीके में हम यह मान लेते हैं कि दिया गया कथन सत्य नहीं है और उस कथन का उल्टा निषेधन सही है। फिर तार्किक ढंग से आगे बढ़कर माने गए कथन को गलत साबित करते हैं। परिणाम स्वरूप वास्तविक कथन सत्य सिद्ध हो जाता है। इस प्रकार कई बार कथनों को सिद्ध करने के लिए इस विधि का उपयोग करते हैं। जैसा कि आपने देखा, इसमें सबसे पहले कथन का निषेधन को सही मानते हैं। किसी कथन को नकारना उस कथन का निषेधन कहलाता है। इसके लिए हम विशेष चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। कथन P का निषेध कथन, निषेध P यानी टिल्ड P लिखा जाता है। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला, P इस प्रकार है कि x पूर्णांक है तो निषेध P इस प्रकार है, x पूर्णांक नहीं है। दूसरा, B इस प्रकार है, रेखाखंड AB रेखाखंड PT पर लंब है। निषेध B इस प्रकार है, रेखाखंड AB रेखाखंड PT पर लंब नहीं है। करके देखें। निम्न कथनों का निषेधन कथन लिखिए। पहला, C इस प्रकार है, स्पर्श रेखा वृत्त को सिर्फ़ एक बिंदु पर स्पर्श करती है। दूसरा, D इस प्रकार है, समांतर माध्य गुणोत्तर माध्य से बड़ा होता है। तीसरा, R इस प्रकार है, बी वर्ग ऋण ए वर्ग एक ऋणात्मक संख्या है। कथनों की जाँच। कई बार कथनों की जाँच करने में सीधे सीधे तर्क ढूंढना आसान नहीं होता, उन्हें सिद्ध करना आसान नहीं होता और कई बार तो वह सही भी नहीं होते और उन्हें गलत सिद्ध करना होता है। गणितीय कथन को गलत सिद्ध करने के लिए कैसे बढ़ें? कथन पाँच, सभी अभाज्य संख्याएँ विषम होती हैं। हम पाते हैं कि इस कथन में तार्किक संबंध ढूंढना कठिन है, क्योंकि अभाज्य संख्याएँ पता करने का कोई निश्चित पैटर्न नहीं है। यह स्पष्ट है कि अनंत अभाज्य संख्याओं के विषम होने की जाँच करना संभव नहीं है, किंतु यदि हम एक भी ऐसी अभाज्य संख्या ढूंढ लें जो विषम नहीं है तो यह कथन असत्य सिद्ध हो जाएगा। ऐसा एक प्रत्युदाहरण है। दो, यह एक ऐसी अभाज्य संख्या है जो विषम नहीं है, अतः दिया गया कथन असत्य है। अब इस कथन के लिए प्रत्युदाहरण ढूंढें। कथन छह, X के सभी मानों के लिए जो R के अवयव हैं, यदि x वर्ग परिमेय संख्या है तो x भी परिमेय संख्या है। इस कथन में भी अगर x वर्ग बराबर दो है, जो एक परिमेय संख्या है, तो x बराबर वर्गमूल दो मिलेगा, जो परिमेय संख्या नहीं है। अतः इस एक उदाहरण से दिए गए कथन को असत्य सिद्ध कर दिया। इसके लिए और भी कई उदाहरण मिल सकते हैं। यह ध्यान रहे कि सिर्फ एक प्रत्युदाहरण से कोई व्यापक कथन असत्य सिद्ध हो जाता है, क्योंकि गणित में किसी कथन के व्यापक रूप से सत्य होने के लिए उसका हर स्थिति में वैध होना जरूरी है। इसलिए यदि कथन एक भी स्थिति में गलत साबित हो जाता है तो वह असत्य है। इसे प्रत्युदाहरण द्वारा यानी डिस्प्रूव बाय काउंटर एग्जाम्पल कथन को असत्य सिद्ध करना कहते हैं। करके देखें, इन कथनों का प्रत्युदाहरण ढूंढें और असत्य सिद्ध करें। ए, सभी धनात्मक परिमेय संख्याओं का गुणा दोनों परिमेय संख्याओं से बड़ा होता है। बी, सभी समरूप आकृतियां सर्वांगसम भी होती हैं।